नमस्कार, SBD News में आपका स्वागत है, पेश राजसान जोदपूर बिकानेर जिले की बड़ी खबरें बिजली को आवशक बिजली सप्लाई हो रही है और वो आगे भी जारी रहेगी। केंद्रिय मंत्री जोशी ने कहा कि मोधी सरकार सभी को अश्वस्त कर रही है कि बिजली आपूर्ती बादित होने का कोई खत्रा नहीं है। पहले से तैग की गई स्क्रिप्ट के जरीए कोई इंकम टैक्स ओफिसर बनता है तो कोई अमेजन कमपनी का प्रत्ने दी। इसके बाद शुरू हुआ इनकी ठगी का खेड। बाद में एक अन्या रोपी दिल्ली निवासी सोरग शर्मा को भी गिरफतार कर लिया गया। बारतिय रेलवे का सफर अब पहले से ज़्यादा सुरक्षित होने जा रहा है। इसकी शुरुआत राजसान में उत्तर पश्चिम रेलवे के चारों मंडल की ट्रेनों से होगी। एक ही ट्रेक पर दो ट्रेनों के आने से कई बार हाथ से पेश हो चुके हैं लेकिन अब ऐसा डिवाइस ट्रेनों में लगाया जाएगा जिसकी वजह से एक ट्रेक पर दो ट्रेनों की आपस में टक कर नहीं होगी। रेलवे में संक्षायवं सुरक्षा सर्व परी है। सुरक्षा को प्रात्मिक्ता देते हुए ट्रेनों की आपसी भिढंत की गटनाओं को रोकने के लिए बार्तिय रेल द्वरा पून रूप से स्वदेशी प्रनाली टीसी एस विक्सित की गई है। बाजपा ने उन्हें तोफा देते हुए प्रदेश कायकारणी में प्रदेश मंत्री बना दिया है। पुन्या ने देर शाम उन्हें इस पत पर न्युक्ती देने के आदेश चारी किये। हालांकि वरलब नगर में अभी तक भाजपा से बागी होकर आरलपी के चुनाव चिन खेत में खुले में बने चंबल लिफ्ट परियोशना के पाइप को दाम में रविवार दोपहर करीब दो बज़े आग लग गई। थोड़ी ही देर में आग ने विक्राल रूप दायान कर लिया, प्लास्टिक और पीवी सी की पाइपें धूधू कर जलने लगी। कमपनी ने आग से करीब पांच कोड रूपे के नुकसान का प्रात्मी कनुमान लगाया है। 21 का आयोजन रभीवार को देश्वर में हुआ। इस परिक्षा के आयोजन को लेकर जोदपूर में 30 सेंटर बनाये गए जिनमें 45 फीजदी परिक्षार्थियों ने परिक्षा दी। इस दुरान विशेश योग्याजन अभियार्तियों के लिए अलग से सेंटर बनाया गया जिनमे 12 परिक्षार्थियों ने परिक्षा दी परिक्षा के दोरान कोलोना वायर संक्रमन की गाइडलाइन की पूरी तरह से पालना करवाई गई और सभी परिक्षार्थियों का थर्मर स्कैनिंग की गई इसके लावा परिक्षा केंद से ही मास्क दिये गई वे सैनिटाइजर भी उपलब्द करवाया गया बिकानिर इलेक्ट्रिसिटी सप्लाई की ओर से सोमवर को विद्यूत उपकरणों का रखरखाव किया जाएगा इसकारण सुभै साथ से दस बजे तक बिचलिया पूर्थी बादित रहेगी समता नगर आधिशेतर प्रभावित रहेंगे मारवार में मानसून की विदाई के साथ एक बार फिर से तापमान बढ़ने लगा है जोदपूर में दिक्तम तापमान 38 दिक्री तक पहुंच गया है हालांकि रात के तापमान में बढ़ोती नहीं हो रही है दोपहर में यहाँ तपिश रहती है लेकिन रात के मोसम से गरमाहट दूर हो चुकी है बीका निर के शिव वैली सिट फ्लोरल होस्पिटल में गुलाभ गहलोत चरी ٹेबल टरस्ट बीकानिर में फ्लोरल हॉस्पिटल के सिंट तत्वाधान में रविवार को चिकिछ सा शीविर लगाया गया कांग्रस नेता गुलाब गहलोत की स्मृति में आयोजिद शीविर में हड़ी एवं दंत रोग विशेशग्यों ने नीशुल को परामश दिया जोदपुर संबाग के सिरोही जिले में केमिकल से भरा टैंकर पलट गया ओटो रिक्षा को बचाने के चक्कर में हासा हुआ टैंकर में बरा 31 टन मिथाईल सडक पर भैगया देखते ही देखते टैंकर के पिछले हिस्से में आग लग गई दमाके की अवाज सुनकर दोड कर आई लोगों ने टैंकर में फसे ड्राइवर पर खलासे को बाहर निकाला सुचना पर पहुंचे पुलिस ने दोनों घायलों को हॉस्पिटल पहुंचाया एक दमकल की मदद से आग पर काबू पाया गया बिकानियर में योग प्रशिक्षिन एवं प्रचार स्मीतिक तत्वाधान में संचालित योग प्रशिक्षिन केंदर की सत्रवी वर्षकांट रविवार को मनाए गई इस मोगे पर रिदे रोग विशेश्या के डक्टर पिंटू नहटा ने कहा कि रिदे रोग से बचाव करना है तो नियमित योगा ब्यास करें वर्टमन कुरोना महामारी से रिदे रोग्यों की बढ़ोतरी होई है जीवन में योग को दिन चर्या की रूप में सम्मिलित कर स्वस्त रह सकते हैं नेच्रोपैथी विशेश्या के डक्टर हरी किशेट डागा ने कहा कि प्रकरती के नुर्कूल अहार विखार तर दिन चर्या स्वस्त जीवन की कुझी है मनोरोग विशेशगे डक्टर करनया लाल कच्छावा ने कहा कि कोरोना महमारी से फेफरों को नुकसान हुआ है साथ ही मानसिक विकार भी होए है नियमित योगा ब्यास वे तुलसी पत्ता सेवन से मनोरोग में अद्बूत लाब होता है जोदपुर संभाग के पाले जिले में बगड़ी नगर थाना शेतर के कंटालिया गाउं के निकट मोड पर आसंतुलित होकर एक पिकप पलट गई हाथ से में एक गायल की जोदपुर में उपचार के दुरान मोथ हो गई तदा 18 जने गायल हो गई जालडा निवासी 35 वर्षे नरायंट सिंग रावत की मोध होई है सभी मालिया गाउं में अपने रिष्टेदार के यहां आयोजित समाजी करेकरम में जा रहे थे इस तुरान यहाथ सा हो गया वेक्सिनेशन अभियान के तहट रादानाडा स्थित पुलिस लाइन स्थित राजकी चिकित साले में वेक्सिनेशन शिविर आयोजित किया गया जिसमें शहर विदायक मनीशा पवार ने शिविर का अवलोकन किया इस दुरान पुलिस बैंड द्वारा केसर या बालम पधारों की धुन के माध्यम से शहर विदायक और अतितियों का अभिवादन किया गया शहर में दोसो स्यदिक लोगों का टिक अखरण किया गया पुरुप्रधान बंती स्वर्गी अंद्रा गांधी की चचेरी बहन दीपा कॉल इन दिनों जोधपूर दोरे पर है वह एक नीजी समारों में हिस्सा लेने जोधपूर आई इस दोरान उन्होंने लखेमपूर खिरी मामले में बयान देते हुए कहा कि किसानों के साथ गलत हुआ उन्होंने प्रियंका गांधी की गीरफतारी को भी गलत ठहराया उन्होंने कहा कि प्रियंक का शादी समारों में नहीं गई थी, गरीबों का दर्द बाटने गई थी, उन्हें ऐसे रोकना सही नहीं है फिलहाल इस पुलेटेन में इतना ही फिर हाजिर होंगे और बड़ी खबरों के साथ SPT News की वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नॉटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन को प्रेस करें